Hello friends, welcome back to English with Asha ma'am. आज हम एक न्यू passage की reading करेंगे जिसका टाइटल है ट्वेल्थ फेल, बारहवीं फेल। अब आप टाइटल को देख के ये मत समझिए कि कोई नेगेटिव passage पढ़ने वाले हैं, क्योंकि इस चैनल पे जितने भी वीडियोस पोस्टेड हैं सारे इंस्पिरेशनल, मोटिवेशनल और कुछ आपको पॉजिटिव ही सिखाते हैं लाइफ में। तो आइए शुरू करते हैं और इस passage के जरिए न्यू वर्ड मीनिंग्स और जो डीप मीनिंग कहना चाहते हैं ऑथर इसमें, वो बहुत अच्छा है। आप ध्यान से सुनिए, समझिए और लास्ट तक वीडियो को देखिएगा। और पसंद आएगा अगर तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आइए शुरू करते हैं। In the movie twelfth fail, तो आपने ये लेटेस्ट मूवी देखी होगी twelfth fail. A young boy from a remote village in the Chambal valley. So एक युवा लड़का, रिमोट विलेज, विलेज गांव, और रिमोट का मतलब होता है दूर दराज, ठीक है, जहां पे ज्यादा far away from where people live, जो सिटी से दूर होते हैं उनको क्या बोलते हैं, रिमोट एरियाज। तो यहाँ पे दूर दराज का एक विलेज था जो बहुत दूर था चंबल वैली में। Dreamed of becoming an IPS officer. तो ऐसे विलेज में, ऐसे गांव में एक युवा लड़का था जो कि सपने देखा करता था बिकमिंग, बनने के एक IPS officer, Indian police service में एक ऑफिसर बनना, टू सर्व द कंट्री, और अपने देश को सर्व करने के लिए, देश की सेवा करने के लिए। Despite having no money, despite means के बावजूद, हैविंग नो मनी, ऐसा न होने के बावजूद भी, no guidance, it means help और एडवाइस, ना कोई सहायता, ना कोई परामर्श, एंड नो क्लियर पाथ, और कोई स्पष्ट रास्ता भी नहीं। तो इन चीजों के न होते हुए भी सपने तो थे उसके। He dreamed of becoming an IPS officer, Indian police service में वो ऑफिसर बनना चाहता था। न पैसे थे, ना कोई सलाह देने वाला था, ना कोई स्पष्ट रास्ता था उसके सामने। येट फिर भी, ही अचीव द इम्पॉसिबल, उसने फिर भी अचीव किया, हासिल किया। इम्पॉसिबल मीन्स जो असंभव था। आर यू लाइक हिम, क्या आप उसकी तरह हैं? Inspired to accomplish greatness, inspired means प्रेरित होकर, अकम्प्लिश प्राप्त करने के, और ग्रेटनेस महानता। क्या आप उसकी तरह हो जो कि महानता को प्राप्त करना चाहता है? और are you content, content with the ordinary, या आप वो हो जो कि संतुष्ट हो जाता है साधारण चीजों से ही। ऑर्डिनरी मीन्स साधारण और कंटेंट मीन्स संतुष्ट। एक और होता है ये सेम स्पेलिंग, वो होता है कंटेंट, मतलब स्पेलिंग यही होती है, प्रोनाउंसिएशन डिफरेंट होती है। Content, things that are inside something, या आप बोल जैसे कि contents of this packet. So क्या आप संतुष्ट हो ऑर्डिनरी साधारण को लेकर? ऑर्डिनरी लाइफ के लिए यूज किया गया कि साधारण जिंदगी से, लेड बाय मिलियंस, जो कि लाखों लोग जी रहे हैं। You were born mortal. So mortal का मतलब होता है नश्वर, जिसका अंत है, होना निश्चित है, उसको बोलते हैं mortal. So you were born mortal, आप नश्वर पैदा हुए थे, but destined, destined for immortality. और इमॉर्टैलिटी मीन्स अमरता, जो कभी नहीं मरता। डेस्टिन्ड है नियति, जो पहले से ही डिसाइडेड है आपके लिए। Having a future that has been decided at an earlier time, पहले से ही नियत परिणाम। सो, आप पैदा तो नश्वर हुए थे कि पता है कि लिमिटेड पीरियड के लिए हम धरती पर हमने जन्म लिया है और लिमिटेड टाइम है हमारे पास, हम एजिंग के प्रोसेस के थ्रू गुजरते हुए बाद में मर जाएंगे। मीन्स जो भी पैदा हुआ है इस धरती पर लास्ट में उसको मरना ही है, उसका अंत होना ही है। लेकिन यहाँ पे जो लिखा हुआ है बट डेस्टिन्ड फॉर इमॉर्टैलिटी, लेकिन आपकी नियति में क्या लिखा है? अमरता। और वो किस तरीके से अचीव कर सकते हैं? हमारे अच्छे एक्शंस, हमारे अच्छे कर्मों के द्वारा, लोगों की सेवा करने के द्वारा, दूसरों के सुख दुख में काम आके, ताकि हमारा नाम जो है वो इमॉर्टल हो जाए, हमको लोग हमारे जाने के बाद भी याद रखें। तो ये जो लाइन है इसका डीप मीनिंग है, you were born mortal but destined for immortality. आप नश्वर पैदा हुए थे लेकिन नियति में आपकी क्या थी? अमरता। और वो अमरता किस तरीके से है? शारीरिक रूप से तो नहीं है, वो है कि आपका नाम अमर हो जाएगा, अच्छे काम करो तो अच्छा फल मिलेगा और आपको लोग आपके जाने के बाद भी याद रखेंगे। Small minded people are satisfied with trivial. Small minded यहाँ पे है कि जो छोटी सोच रखते हैं, संकीर्ण बुद्धि वाले लोग, आर सेटिस्फाइड, वो संतुष्ट हो जाते हैं विद ट्रिवियल। ट्रिवियल होता है छोटी मोटी चीजें, तुच्छ, जिनकी ज्यादा वैल्यू नहीं होती। ट्रिवियल थिंग्स, छोटी मोटी चीजें जैसे कि वेल्थ, धन दौलत, पावर, सत्ता, फैंसी कार, अलग महंगी कारें, लग्जरी होम्स, महंगे बंगले, घर। ठीक है, तो यहाँ पे छोटी चीजें माना गया है कि ये तो छोटी चीजें हैं। और ये किसको आकर्षित करती हैं? स्मॉल माइंडेड पीपल, जिनकी संकीर्ण बुद्धि होती है, कम बुद्धि वाले लोग, छोटी सोच वाले लोग, ये सेटिस्फाई हो जाते हैं अगर उनके पास धन दौलत, पावर, कार और बंगला आ जाए। बट द वाइज, लेकिन जो बुद्धिमान होते हैं, समझदार लोग होते हैं, सीक, वो ढूंढते हैं व्हाट इज परमानेंट, उस चीज को ढूंढते हैं जो स्थायी होती है, क्योंकि ये वाली चीजें आज है कल नहीं है। ठीक है, ये वाली चीजें, लेकिन स्थायी चीज क्या है? संतोष, स्पिरिचुअलिटी और दूसरों की सेवा करना। सो यही है कि लेकिन जो बुद्धिमान है, समझदार लोग हैं, वो तो इन चीजों से संतुष्ट नहीं होते, वो कोई और चीज ढूंढते हैं जो कि हमेशा परमानेंट रहे, स्थायी रहे। How long will you stay in the kindergarten of life? यहाँ प्रश्न पूछा गया है कि कितना टाइम तुम रहोगे अपने प्रारंभिक अवस्था में जिंदगी की। यहाँ पे देखिए, जैसे आपने नर्सरी केजी सुना होगा, नर्सरी क्लास, फिर केजी क्लास। केजी का फुल फॉर्म होता है किंडरगार्टन, और किंडरगार्टन यहाँ पे यूज इसलिए किया गया है कि कब तक बच्चे बने रहोगे।
जगो और इस लाइफ का जो महत्व है, पर्पस है, उसको समझो और आगे बढ़ो। How long will you stay in the kindergarten of life, कितनी देर तक आप बच्चे बन के रहोगे या अपनी प्रारंभिक अवस्था में ही रहोगे, बचपन वाली। एम फॉर हायर, अपना जो एम है, आपका लक्ष्य है, उसको ऊँचा करो, आगे बढ़ो। फुलफिलिंग रेल्म्स, और ऐसे क्षेत्रों का लक्ष्य रखो जो कि फुलफिलिंग हो, जो अपने आप को संतुष्टि प्रदान करे, जो कि पूर्णता वाले क्षेत्र हो, उसकी तरफ अपना लक्ष्य रखो। You have two powerful gifts. Humans के बारे में बात की है, इंसान के, कि आपके पास दो शक्तिशाली चीजें हैं, महत्वपूर्ण चीजें हैं, the ability to choose your actions and your intellect. ये दो चीजें हैं, क्षमता कि हम चुन सकें अपने एक्शंस, मतलब हमारे एक्शंस हमारे कंट्रोल में होते हैं, एंड योर इंटेलेक्ट मीन्स बुद्धि, और आपकी बुद्धि, आप कैसा कर्म करते हो वो आपके कंट्रोल में है, और आपकी क्या बुद्धि है वो भी आपके कंट्रोल में है। तो ये दोनों हमारे पास पावरफुल गिफ्ट्स हैं। सिंस बर्थ, जन्म से ही यू हैव मेड चॉइसेस, आपने अपने लिए विकल्प सिलेक्ट किए हैं। जैसे आप डिसीजन लेते हो, आपके पास चॉइसेस होती हैं तो आप उसके डिसीजन भी लेते हो। The intellect however must be developed, लेकिन जो आपकी बुद्धि है हाउएवर, हालाँकि उसको विकसित और करना पड़ेगा। While everyone has talent, intellect transforms it into excellence. जबकि हर एक के पास प्रतिभा होती है, हर एक इंसान के पास प्रतिभा होती है, लेकिन वो एक बुद्धि ही है जो कि ट्रांसफॉर्म, बदलती है उसको, उस प्रतिभा को इनटू एक्सीलेंस, श्रेष्ठता में। सो, ये जो इंटेलेक्ट है, बुद्धि, वही हमारी जो प्रतिभा है उसको श्रेष्ठ बना देती है और भी बेहतर बना देती है। Through thinking, pondering and enquiring. So ये तीन चीजें हैं, थिंकिंग सोचने के द्वारा, पॉन्डरिंग, पॉन्डर वर्ड है ये, उससे बना है, विचार करना, किसी चीज के ऊपर सोच विचार करना, एंड एनक्वायरिंग जाँच करना या पूछना, पूछताछ करना। Through thinking, pondering and inquiring the intellect sharpens, हमारी बुद्धि का विकास होता है, वो और भी तेज बनती है। Enabling you to guide the urges of the senses and impulses of mind. Enabling आपको सक्षम बनाते हुए, टू गाइड मार्गदर्शन करना, अर्जेस ऑफ द सेंसेस, ये पूरी फ्रेज का मतलब है कि इंद्रियों के आवेगों को आप गाइड कर सकते हो, उनको मार्गदर्शन दिखा सकते हो, एंड इम्पल्सेस ऑफ माइंड और मन के आवेग। सो, मन और इंद्रियाँ जो हमारे हमेशा भटकते रहते हैं उनको आप गाइड कर सकते हो अगर आपकी इंटेलेक्ट, बुद्धि जो है वो और विकसित होती रहती है। This is the journey from an immature, so ये एक यात्रा है, इमेच्योर मीन्स अपरिपक्व, जिसका अभी पूरा विकास नहीं हुआ है, अनस्टेडी पर्सन, अस्थिर व्यक्ति, to a mature reliable leader. So ऐसे व्यक्ति से लेकर वो क्या बन जाता है, मैच्योर मीन्स परिपक्व, और रिलायबल है जिसके ऊपर हम भरोसा कर सकते हैं, लीडर, नेता। तो हम कह सकते हैं सोचने, विचारने और पूछताछ करने से जो हमारी बुद्धि है वो और भी तेज बनती है, जिसके द्वारा हम सक्षम हो जाते हैं कि हम अपनी इंद्रियों को और अपने मन को कंट्रोल में रखें और उसको गाइड करें, किस दिशा में उसको जाना है, क्या चीज़ सही है, क्या चीज़ गलत है, इसको हम गाइड कर सकें अपने दिमाग को और अपनी इंद्रियों को कंट्रोल में रखें अपने। This is the journey. तो यही एक यात्रा है जहां एक इमेच्योर और अनस्टेडी पर्सन, जो कि अस्थिर व्यक्ति है और पूरा मैच्योर नहीं हुआ है, वहां से लेकर वो बन जाता है एक मैच्योर आदमी और जिसके ऊपर लोग भरोसा भी कर सकते हैं। रिलायबल लीडर, एक रिलायबल नेता बन जाता है, एक विश्वसनीय नेता बन जाता है। और ये नेता कोई पॉलिटिकल नेता नहीं है, ये अपनी जिंदगी का ही नेता है जो कि दूसरों को भी गाइडेंस दे सकता है बाद में। अ काम माइंड, इसमें एल साइलेंट है, काम मतलब शांत। A calm mind is the precursor, precursor इसका मतलब होता है जो पहले से जरूरी हो, मतलब किसी और चीज से आने से पहले जरूरी हो। तो यहाँ पे बताया गया है प्रीकर्सर किस चीज का है, टू एक्सीलेंस। एक्सीलेंस क्या होता है? सबसे बेहतर, उत्कृष्ट, सबसे अच्छा। तो देखिए यहाँ पे लिखा गया है calm mind is the precursor to excellence. अगर एक्सीलेंस चाहिए तो उसके लिए किस चीज की जरूरत है, पूर्व संकेत किस चीज का होना चाहिए कि हमारा मन शांत होना चाहिए, क्योंकि calm mind is the precursor to excellence. ठीक है, अगर एक्सीलेंस चाहिए तो प्रीकर्सर उसका जरूरी चीज क्या है कि पहले क्या होना चाहिए, शांत दिमाग होना चाहिए। When the mind is calm the intellect is clear. जब दिमाग शांत होता है तो हमारी बुद्धि भी स्पष्ट होती है, क्लियर होती है। एंड एक्शंस आर ब्रिलियंट, और हमारे जो काम होते हैं, हमारे कर्म होते हैं, वो भी सबसे अच्छे होते हैं। राइज अबव डिजायर, आप अपनी इच्छाओं से ऊपर उठो। एंड फाइंड कंटेंटमेंट, और संतोष पाओ। ठीक है, संतोष, कंटेंटमेंट मतलब संतोष। सो, अपनी इच्छाओं से ऊपर उठो और संतुष्ट होना सीखो। थिंक ऑफ योरसेल्फ, अपने बारे में सोचोगे। यू मे फील अनहैप्पी, हो सकता है कि आप खुश न हो। ठीक है, यू मे फील अनहैप्पी, आप दुखी महसूस करो, क्योंकि जब हम अपने ही बारे में सोचते रहते हैं तो हमको कई चीजें याद आती है जो हमको दुख देती है। थिंक ऑफ अदर्स, आप दूसरों के बारे में जित-, जितना ज्यादा सोचोगे यू विल फाइंड हैप्पीनेस, तो खुशी मिलेगी। शिफ्ट, सो आपको एक शिफ्ट पैदा करनी है, अपने विचारों का डायरेक्शन आपको बदलना है। तो शिफ्ट मतलब शिफ्ट कीजिए, एक तरफ से दूसरी तरफ जाइए। और किस चीज के बारे में यहाँ बात की है, शिफ्ट फ्रॉम ग्रैबिंग, ग्रैबिंग मतलब हड़पना, मेरे पास आ जाए सब चीजें, ग्रैब करने के बजाय शिफ्ट करो अपने आप को टू गिविंग, दूसरों को देना, दान करना। फ्रॉम प्रॉफिटियरिंग, प्रॉफिट से बना हुआ है कि लाभ प्राप्त करना, इससे आप शिफ्ट पैदा करो टू ऑफरिंग, कि प्रदान करना, दूसरों को ऑफर करना, देना। एंड कंटेंटमेंट फॉलोज। और आप देखोगे कि अगर आपने ये शुरू कर दिया कि हड़पने के बजाय देना शुरू किया, प्रॉफिट, बहुत प्रॉफिट कमाने के बजाय आपने ऑफर करना भी शुरू किया, हेल्प करना शुरू किया, तो आप देखोगे कि संतोष धन आपके पास आ रहा है। फॉलोज मतलब आएगा आपके पास। सो, ऐसे कह सकते हैं कि जब हमारा मन शांत होता है तो हमारी बुद्धि भी बिल्कुल स्पष्ट होती है और हमारे काम भी बिल्कुल शानदार होते हैं। और तो इसलिए हमको इच्छा से ऊपर उठना है और संतुष्टि पानी है। अगर हम हमेशा अपने बारे में सोचते हैं तो दुख ही महसूस करते हैं और दूसरे बारों, दूसरे के बारे में सोचेंगे तो खुशी मिलेगी। सो हड़पने के बदले आपको सोचना है देने की ओर, मुनाफा कमाने के बदले आपको दूसरों को भेंट, उपहार या किसी की मदद करने का सोचना है, तो तब संतोष धन अपने पा-, अपने आप आपके पास आएगा। भगवद गीता स्पीक्स ऑफ यज्ञ। सो भगवद गीता में यज्ञ की बात की गई है, working in the spirit of service, that means सेवा की भावना के लिए काम करना, एंड सेक्रीफाइस, त्याग की भावना, for a higher ideal. Ideal means आदर्श। सो आप कह सकते हो कि भगवद गीता में यज्ञ की बात की गई है और उच्च आदर्शों को पाने के लिए सेवा की भावना और त्याग के साथ काम करने की बात की गई है। Selfishness leads to mediocrity. Mediocre आपने सुना होगा, मीडियोकर मध्यमता। सो सेल्फिशनेस मीन्स स्वार्थ की भावना, उसकी वजह से मध्यमता आ जाती है, या आप ऐसे भी बोल सकते हो कि सामान्यता, ऑर्डिनरी सेट हो जाती है, ठीक है, ऑर्डिनरी बन जाते हैं हम लोग अगर सिर्फ सेल्फिश रहें। एंड मिजरी, मिजरी का मतलब है दुख। सो, अगर हम स्वार्थ की भावना से काम करते हैं तो उससे हम ऑर्डिनरी बन जाते हैं और साथ ही साथ वो हमको दुख की ओर ले जाता है। Dedicate yourself to a higher cause. Dedicate समर्पण करना, हायर कॉज है हमारा उच्च उद्देश्य। सो, हमको अपने आप को एक उच्च उद्देश्य के लिए समर्पित करना है। And witness amazing result. Witness means देखना, अमेजिंग आश्चर्यजनक, सक्सेस हो गया सफलता। अगर हम अपने आप को एक उच्च उद्देश्य के लिए समर्पित करते हैं तो हम आश्चर्यजनक सफलता भी देखेंगे, विटनेस करेंगे। व्हेन अ स्पोर्ट्स पर्सन, एक एग्जाम्पल से समझते हैं। When a sports person surrenders to the team, जब एक स्पोर्ट्स पर्सन हो गया कोई भी खेल खेलने वाला व्यक्ति, ठीक है, कोई team member, sports person surrenders मतलब अपना समर्पण करता है टू द टीम, टीम के लिए, ही परफॉर्म्स एक्सेप्शनली, तो वो बहुत ही बेहतर खेल जाता है उस टाइम। परफॉर्मेंस उसकी कैसे होती है? एक्सेप्शनल, बहुत ही अच्छी।
रिकॉर्ड्स आर ब्रोकन, कई रिकॉर्ड्स टूट जाते हैं, टीम्स विन, टीम्स जीत जाती हैं, एंड नेशन सेलिब्रेट्स, और देश जो है वो खुशियां मनाता है। अगर एक स्पोर्ट्स पर्सन टीम के लिए खेलता है, अपने आप को सरेंडर, आत्मसमर्पण कर देता है टीम के लिए, लेकिन अगर वो खुद के लिए खेलेगा तो तब सेल्फिशनेस आ जाएगी और तब रिजल्ट ये नहीं रहेगा। सो, इसीलिए ये एग्जाम्पल से समझाया गया है। And while lower desires fade away, money, laurels and accolades, और जबकि लोअर डिजायर्स हमने बात करी थी कि जिसमें पैसा, गाड़ी, घर, ये सब आता है, तो लोअर डिजायर जो है फेड अवे मतलब वो धूमिल पड़ जाती है, कम पड़ जाती हैं। Money, laurels, accolades come to him naturally, तब उसको इन चीजों के पीछे भागने नहीं पड़ता, लेकिन ये खुद ब खुद उसकी तरफ आकर्षित हो जाती हैं, आने लग जाती हैं। लॉरल्स हो गया पुरस्कार, एकोलेड्स हो गया सम्मान, नेचुरली प्राकृतिक तरीके से या स्वाभाविक रूप से भी बोल सकते हो। सो, जब वो रिकॉर्ड टूटते हैं, जब वो टीम के लिए खेल रहा है और टीम्स जीत जाती हैं, देश खुशियां मनाता है, तो ये बहुत बड़ी चीज़ है। इसकी वजह से क्या है, जो लोअर डिजायर्स हैं पैसे के लिए भागना उसके पीछे, वो खुद ब खुद उसकी तरफ आने लग जाता है, उसको भागना नहीं पड़ता क्योंकि अपने आप को उसने ग्रेटर कॉज के लिए सरेंडर कर दिया है। ठीक है, आत्मसमर्पण किसके लिए कर लिया है, खुद के लिए नहीं, सेल्फिश नहीं है वो, यहाँ पे उसने टीम के प्रति समर्पण कर लिया है, तो ये चीजें खुद ब खुद आ जाएंगी, इसके पीछे भागना नहीं पड़ेगा। Set enlightenment as the goal. Enlightenment means आत्मज्ञान, गोल है लक्ष्य। सो enlightenment, आत्मज्ञान को अपना लक्ष्य बनाओ, लक्ष्य निर्धारित करो। एंड वर्ल्डली डिजायर्स वैनिश, अगर ऐसा करते हो तो सांसारिक इच्छाएं जो हैं वो गायब हो जाएंगी। But you gain the world, लेकिन बदले में आपको क्या मिलेगा, पूरी दुनिया आपकी हो जाएगी। एज क्राइस्ट सेड, जैसा कि ईसा मसीह ने भी कहा है, seek the kingdom of heaven, seek ढूंढना, किंगडम ऑफ हेवन है स्वर्ग का राज्य। सो आप स्वर्ग के राज्य को ढूंढो, and all else will be added unto you, बाकी सब तुम्हें मिल जाएगा। सो ये उन्होंने कहा है कि आप आत्मज्ञान की प्राप्ति करो, ये अपना गोल रखो, तो छोटी मोटी चीजें तो खुद ही आपको मिल जाएंगी। When success comes your way, remember that everything in the world is fleeting. जब सफलता आपको मिलती है, हासिल होती है, आपके रास्ते में सफलता आती है, रिमेंबर, आप एक चीज को याद रखो, everything in the world is fleeting. Fleeting यहाँ पे एडजेक्टिव है कि थोड़ी देर के लिए है, क्षण भंगुर है, एक क्षण में नष्ट हो जाएगा। तो आपको याद रखना है कि हर कुछ इस संसार में क्या है, फ्लीटिंग है, थोड़ी देर के लिए है, क्षण भंगुर है। एंजॉय द वर्ल्ड, आप दुनिया को एंजॉय करो, but don't depend on anything, लेकिन निर्भर मत हो जाओ किसी भी चीज के ऊपर। ये मत सोचो कि अगर मेरे पास ये चीज होगी तो ही मैं खुश होऊंगा, तो डिपेंडेंसी चीजों से हटाओ, You will then become a towering personality, तब आप बन जाओगे टावरिंग मतलब शक्तिशाली पर्सनैलिटी व्यक्ति। तो तब आप क्या बन जाओगे, एक शक्तिशाली व्यक्ति। अनअफेक्टेड बाय, अनअफेक्टेड मतलब जो कि अफेक्ट नहीं होता, जिसको फर्क नहीं पड़ता, जो प्रभावित नहीं होता, by world's ups and downs, इस दुनिया के उतार चढ़ाव से जो प्रभावित नहीं होता। ट्रू हैप्पीनेस अवेट्स यू, सच्चा आनंद आपका इंतजार कर रहा है, अवेट्स इंतजार कर रहा है। This journey is not just a transformation from ordinary to extraordinary but a path to immortality. अब ये जो जर्नी है जो आपको पूरे पैराग्राफ में आपने पढ़ी, पूरे passage में, ये यात्रा ये केवल एक बदलाव नहीं है कि साधारण से असाधारण तक, लेकिन ये तो एक रास्ता है अमरता की तरफ। अगर हम अपने आप को इच्छाओं से दूर ले जाएंगे, संतुष्ट रहेंगे, आत्मज्ञान की प्राप्ति को अपना सच्चा लक्ष्य बनाएंगे, तो ये तो हमको, ये तो एक रास्ता है जो हमको अमरता की ओर ले जाएगा। छोटी मोटी चीजों से हमको प्रभाव नहीं पड़ेगा, सांसारिक इच्छाएं जो हैं उनसे दूर रहेंगे क्योंकि हमको आत्मज्ञान की प्राप्ति हो जाएगी। और this journey is not just a transformation from ordinary to extraordinary but a path to immortality. तो ये जो यात्रा है ये एक बदलाव सिर्फ साधारण से असाधारण की तरफ नहीं होगा कि हम एक साधारण इंसान से असाधारण बन जाएंगे, सिर्फ ये नहीं होगा, लेकिन ये तो एक रास्ता है जिससे कि हम अमर बन जाएंगे। I hope जो नैरेटर बोलना चाहते हैं इस passage के थ्रू आपको थोड़ा समझ में आया होगा। आइए अब वर्ड मीनिंग्स रिवाइज कर लेते हैं। रिमोट दूर दराज, इम्पॉसिबल असंभव, अकम्प्लिश प्राप्त करना, कंटेंट संतुष्ट, ऑर्डिनरी साधारण, मॉर्टल नश्वर जिसका अंत होता है, डेस्टिन्ड नियत जो पहले से ही तय हो, इमॉर्टैलिटी अमरता, स्मॉल माइंडेड संकीर्ण सोच वाला, छोटी सोच वाला, ट्रिवियल तुच्छ छोटा, वाइज बुद्धिमान समझदार, परमानेंट स्थायी, किंडरगार्टन प्रारंभिक अवस्था जब छोटे बच्चे होते हैं, रेल्म होता है क्षेत्र, इंटेलेक्ट बुद्धि, टैलेंट प्रतिभा, एक्सेलेंस श्रेष्ठता, पॉन्डर विचार करना, एनक्वायर जांच करना, पूछना, गाइड मार्गदर्शन, इमेच्योर अपरिपक्व, मैच्योर परिपक्व, रिलायबल भरोसा कर सके जिस पर, प्रीकर्सर पूर्व संकेत पहले से जो जरूरी हो, ब्रिलियंट उत्कृष्ट, डिजायर इच्छा, कंटेंटमेंट संतोष, ग्रैबिंग हड़पना झपटना, प्रॉफिट लाभ प्राप्त करना, ऑफर प्रदान करना, सैक्रिफाइस त्याग, सेल्फिश स्वार्थी, मिजरी दुख, सरेंडर आत्मसमर्पण, लॉरल्स पुरस्कार, एकोलेड्स सम्मान, enlightenment ज्ञान, कंपेटिटिव प्रतिस्पर्धा दूसरों से कंपटीशन, राइवल्स जिनसे हमारा कंपटीशन है, इनसिक्योरिटी असुरक्षा, एनिमीज दुश्मन, एटीट्यूड दृष्टिकोण। I hope friends आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ज़रा भी कुछ नया सीखा है इससे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching. अगले वीडियो में मिलते हैं।